नंबर एक, दिन भर चाय बनाने के बाद उसकी पत्ती को धोकर छानकर पौधों के गमले में डालें। यह एक बेहतरीन खाद का काम करता है। नंबर दो, यदि आप दही वाली ग्रेवी की सब्जी बना रहे हैं तो इसे मध्यम आंच पर पकाएं और उसमें उबाल आने के बाद ही नमक डालें। इससे दही फटेगा नहीं और सब्जी भी स्वादिष्ट बनेगी। नंबर तीन, यदि रात में चना भिगोना भूल गए हैं तो कुकर में चने के साथ कच्चे पपीते के टुकड़े मिक्स कर दें। चना भी आसानी से गल जाएगा और सब्जी भी टेस्टी बनेगी। नंबर चार, दही वड़े बनाते समय दाल फेंटते समय उसमें एक उबला हुआ आलू अच्छी तरह से मसलकर मिक्स कर लें। वड़े मुलायम व स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर पाँच, केक के घोल में एक टेबलस्पून शहद मिला देने से केक अधिक स्पॉन्जी बनता है। नंबर छः, कुरकुरा मूंग दाल का चीला बनाने के लिए उसमें दो टेबलस्पून चावल का आटा मिला दें। नंबर सात, पूरी बनाते समय तेल में थोड़ा सा विनेगर मिला देने से पूरी में अधिक तेल नहीं लगेगा और पूरियां नर्म भी बनेंगी। नंबर आठ, फिश को अच्छी तरह से धोकर उसमें शक्कर लगाकर थोड़ी देर के लिए रख दें, फिर इसे फ्राई करके क्रिस्पी फिश का स्वाद लें। नंबर नौ, दाल को एक घंटे पहले पानी में भिगोकर रख दें, फिर अगले दिन इसे पकाने से जल्दी पकने के साथ-साथ इसके पोषक तत्व भी कम नहीं होते हैं। नंबर दस, यदि दाल बनाते वक्त प्रेशर कुकर के ढक्कन से बार-बार पानी निकलता है और आसपास सब गंदा हो जाता है तो ये ट्रिक आपके बहुत काम आएगी। प्रेशर कुकर में दाल को उबलने के लिए रखते समय उसमें एक स्टील की छोटी कटोरी डाल दें। ऐसा करने से दाल उफनेगी नहीं और कुकर की सीटी से सिर्फ स्टीम ही निकलेगी। नंबर ग्यारह, सहजन को मटर की तरह स्टोर किया जा सकता है। इसके लिए आप सहजन की फलियों को छीलकर उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर किसी एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रीजर में रख दें। इस तरीके से सहजन कम से कम एक दशमलव पाँच महीने से ज़्यादा चल जाएगी। नंबर बारह, यदि आपके किचन की कैंची अच्छे से काम नहीं करती है और उसकी धार कमज़ोर हो गई है तो आप इस ट्रिक को अपनाकर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप कैंची को नमक के डिब्बे में दो तीन मिनट के लिए चला लें। ऐसा करने से आपकी कैंची की धार एकदम तेज हो जाएगी। नंबर तेरह, सबसे पहले राजमा को अच्छे से धोकर साफ करें।
उसके बाद उसे प्रेशर कुकर में पानी डालकर उसमें एक चम्मच नमक डाल दें। फिर उसमें एक सीटी लगवाने के बाद उसके ठंडे होने का इंतज़ार करें। फिर इसमें एक कप आइस क्यूब डाल दें। नमक और आइस क्यूब से राजमा जल्दी गल जाता है। इसके बाद दोबारा कुकर में सीटी लगवाएँ और फिर गैस स्लो करके पाँच से सात मिनट तक पकाएँ। इस ट्रिक को अपनाने से आपका काम आसानी से हो जाएगा। नंबर चौदह। यदि चावल उबालते समय उनमें बहुत पानी बचा हुआ है तो आप उन्हें गैस पर रखकर एक पीस ब्रेड डाल दें और ब्रेड को पलट भी दें। इसके बाद आप गैस बंद करके ब्रेड के पीस को कुछ देर चावल में ऐसे ही छोड़ दें। बाद में ब्रेड को निकालकर आप चिली फ्लेक्स डालकर खा भी सकते हैं। नंबर पंद्रह। नमक के जार में मॉइस्चर आने पर सारा नमक गीला हो जाता है, जिसके कारण वह जार से ठीक से बाहर भी नहीं निकल पाता है। मॉइस्चर को हटाने के लिए आप जार में चावल के दाने डाल दें। चावल के दाने मॉइस्चर को सोख लेते हैं और भारी होने की वजह से नमक को बाहर प्रेस करते हैं। इससे नमक आसानी से बाहर निकल जाता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे एक लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। नंबर सोलह। लहसुन को आसानी से छीलने के लिए लहसुन की कलियों को थोड़े टाइम के लिए गर्म पानी में डाल दें। फिर कुछ देर बाद जब आप लहसुन छिलेंगी तो बिना किसी मेहनत के सिर्फ ऊपर का हिस्सा काटने से ही पूरा छिलका निकल जाएगा। नंबर सत्रह। चटनी पीसने के बाद कई बार उसका रंग काला पड़ जाता है और जब हम उसे फ्रिज में रखते हैं तो वह और भी काली हो जाती है। इसलिए चटनी बनाते समय उसमें एक चम्मच दही डाल दे, इससे चटनी का रंग जैसा है वैसा ही रहेगा। नंबर अठारह। कई बार सेब को काटकर रखने पर थोड़ी देर बाद वह काला पड़ जाता है। सेब को फ्रेश रखने के लिए और वह काला न पड़े, उसके लिए आप इस ट्रिक को अपना सकती हैं। इसके लिए आप कटे हुए सेब के टुकड़ों को ठंडे पानी में नमक और नींबू डालकर उसमें डालकर निकाल लें। ऐसा करने से सेब काफी टाइम तक फ्रेश रहेंगे। नंबर उन्नीस। यदि आप भी किसी सब्जी को गैस पर रोस्ट करने वाली हैं तो उस पर थोड़ा तेल लगा लें। ऐसा करने से सब्जी का छिलका आसानी से उतर जाएगा। नंबर बीस।
अगर आप आलू की सूखी भाजी या सब्जी बना रहे हैं तो उसमें एक बड़ी इलायची डाल दें। इससे एक नया ही स्वाद चखने को मिलेगा। नंबर 22। किसी भी सब्जी का तड़का, बघार लगाते समय तेल में सबसे पहले हल्दी पाउडर डालें। इससे गर्म तेल के छींटे कम उड़ेंगे बटा नहीं उड़ेंगे। नंबर 23। आप सब्जी बना रही है और उसकी ग्रेवी गाढ़ी रखना चाहती है तो ग्रेवी में घी में सेंका हुआ एक ब्रेड क्रश करके डाल दे। इससे सब्जी की ग्रेवी गाढ़ी भी होगी और स्वादिष्ट भी। नंबर 24। अगर सब्जी में मिर्च ज़्यादा पड़ जाए तो ज़रूरत अनुसार उसमें टोमेटो सॉस या दही मिला दें। इससे सब्जी में तीखा स्वाद कम हो जाएगा। नंबर 25। हरे मटर या हरे चने जैसे हरे दानों की सब्जी में दानों का हरा रंग बरकरार रखने के लिए सब्जी बनाते समय चुटकी भर शक्कर डाल दें। इससे सब्जी में पकने के बाद भी दानों का हरा रंग दिखेगा। नंबर 26। आप टमाटर का छिलका आसानी से उतारना चाहते हैं तो टमाटर पर हल्का तेल लगाकर उसे सेंक लें। फिर टमाटर के छिलके आसानी से उतर जाएंगे। नंबर 27। पराठे का आटा बनाते समय उसमें एक उबला हुआ आलू और चम्मच भर अजवाइन अच्छे से मिला दीजिए। लाजवाब स्वाद मिलेगा। नंबर 28। आप परोठे को क्रिस्पी और कुरकुरा बनाना चाहते हैं तो परोठे को मक्खन से सेंकें। नंबर 29। अंकुरित अनाज को फ्रिज में रखने से पहले अनाज पर चम्मच भर नींबू का रस छिड़क दें। फ्रिज में बदबू नहीं आएगी। आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों में, परिवार के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि मैं आगे भी आपके लिए और अच्छी-अच्छी tips लाती रहूं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।